Top large cap IT stock जिसके आज ही Q3 के रिजल्ट आए हैं। रिजल्ट कैसे रहे हैं, क्या करंट लेवल पे बल्क बाइंग कर सकते हैं, क्या इसके Best Buying लेवल होंगे, इसके बारे में कंप्लीट बात करेंगे। कंपनी किस तरीके से प्रॉफिटेबल है एंड किस तरीके से फ्यूचर इसका रह सकता है, ऑर्डर बुक कैसी है, डिविडेंड कितना दिया है, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। एंड वीडियो को पूरा देखें जिससे कि आपको कंप्लीट जो अंडरस्टैंडिंग है वो आप कॉम्प्रिहेंड कर सकें। वीडियो को स्टार्ट करें इससे पहले अगर आप रिलैक्सो के एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर हैं तो इससे पहले जो वीडियो अपलोड किया है उसको ज़रूर देखें, जिससे कि आपको अपनी अंडरस्टैंडिंग पता चल सके कि marcellus के एग्जिट करने के बाद आपको करंट लेवल पे क्या करना चाहिए, आपकी अंडरस्टैंडिंग बन सके। आज की वीडियो में बात करेंगे LTIMindtree के स्टॉक के बारे में। आज ही के दिन में 0.69% बढ़ के ये स्टॉक बंद होता है एंड आज ही के दिन इस स्टॉक के रिजल्ट आते हैं। सबसे पहले डिटेल में रिजल्ट के बारे में बात करेंगे, कैसी ग्रोथ रही है, क्या एस्टिमेट्स को बीट किया है या नहीं एंड फ्यूचर कैसा रह सकता है उसके बारे में। तो सबसे पहले अगर क्वार्टरली रिजल्ट की बात करें तो अभी दिसंबर 2022 क्वार्टर के रिजल्ट आए हैं, यानी कि कंपनी ने अक्टूबर, नवंबर एंड दिसंबर के तीन मंथ को मिला के किस तरीके से कितना रेवेन्यू किया है, कितना प्रॉफिट जनरेट किया है, उसको क्वार्टर वो क्वार्टरली रिजल्ट अभी आए हैं। तो जो क्वार्टरली रिजल्ट दोस्तों होते हैं उनको ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपेयर करना चाहिए, यानी कि दिसंबर 2022 के रिजल्ट को हम इससे पिछले क्वार्टर यानी कि सितंबर 2022 से डायरेक्ट कंपेयर नहीं करके पिछले साल के ही दिसंबर दिसंबर क्वार्टर से कंपेयर करेंगे, यानी कि दिसंबर 2022 के क्वार्टर रिजल्ट को दिसंबर 2021 से कंपेयर करेंगे। ऐसा करने से हम जो भी बिजनेस के अंदर सिक्लिकलिटी होती है, जो भी साइक्लिक नेचर होता है प्रॉफिट एंड लॉस का, रेवेन्यू का, उसको हम अवॉइड कर पाएंगे। अब देखेंगे कि दिसंबर 2021 में LTIMindtree का जो रेवेन्यू था 6,881 करोड़ था, जो करंटली दिसंबर 2022 में बढ़ के 25.27% से बढ़ के 8,620 करोड़ हुआ है, यानी कि रेवेन्यू के अंदर 25.27% की ग्रोथ देखने को मिली है क्वार्टर रिजल्ट के अंदर वाई ओ वाई बेसिस पे, यानी कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, जो कि रेवेन्यू ग्रोथ काफ़ी शानदार है एंड जो कि स्ट्रीट के जो एस्टिमेट थे उससे भी ज़्यादा की रेवेन्यू ग्रोथ नज़र आई है। जबकि जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो घटा है, 21% से घट के 16% हुआ है, अराउंड 30% की गिरावट ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में देखने को मिली है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन के गिरने की वजह से नेट प्रॉफिट भी गिरता हुआ नजर आएगा। नेट प्रॉफिट जो दिसंबर 2021 में अराउंड 1050 करोड़ का था वो घट के अराउंड 1000 करोड़ का नेट प्रॉफिट आया है एंड 7% की गिरावट क्वार्टरली रिजल्ट के अंदर नेट प्रॉफिट के अंदर वाई ओ वाई बेसिस पे देखने को मिली है, जो कि स्ट्रीट एस्टिमेट से भी खराब रिजल्ट यहाँ पे नेट प्रॉफिट के मामले में देखने को मिले हैं। अब जो 25% के रेवेन्यू ग्रोथ आई है उसके पीछे का रीज़न ये है कि LTI जो कि लार्सन एंड टूब्रो इन्फोटेक था वो, एंड जो माइंडट्री है, इन दोनों के मर्जर के बाद जो क्लाइंट्स है उनका ट्रस्ट और बढ़ा है टेक्नोलॉजी डिवीजन को लेके। इस वजह से जो 25% की ग्रोथ आई है। एंड मैनेजमेंट की कमेंट्री में ये देखने को मिला कि मैनेजमेंट फ्यूचर में भी ये जो 25% की रेवेन्यू ग्रोथ है जो कि इंडस्ट्री में लगभग बेस्ट है, वो फ्यूचर में भी देखने को मिलेगी। अब अगर डिविडेंड की बात करें तो ट्वेंटी रुपीज़ पर शेयर का इंटरिम डिविडेंड कंपनी ने जारी किया है। इंटरिम डिविडेंड यानी कि इससे इसमें शेयर होल्डर्स के अप्रूवल नहीं लगेंगे एंड जो इंटरिम डिविडेंड होता है वो थर्टी डेज़ के अंदर आपके जो अकाउंट है उसमें देखने को मिलेगा। इंटरिम डिविडेंड के लिए जो रिकॉर्ड डेट है वो थर्टी फर्स्ट जनवरी है, यानी कि इकतीस जनवरी के दिन आपके डीमैट होल्डिंग में अगर एल टी I am के शेयर होंगे तो आपको बीस रुपये पर शेयर के अकॉर्डिंग डिविडेंड मिल जाएगा। अब अगर एट्रिशन रेट की बात करें जो कि IT companies में पीछे काफ़ी चिंता का विषय रहा है, वो कम होती हुई देखने को मिली है एल टी I am के केस में, जो कि पिछले 12 महीने की अगर बात करें तो जो 24.1% हुआ करती थी वो दिसंबर क्वार्टर के एंड होने के बाद 22.3% पे आई है, यानी कि एट्रिशन रेट कम हुई है, जो कि एक पॉजिटिव साइन है किसी भी IT company के लिए। अब बात करते हैं इसके बाइंग लेवल के बारे में या कुछ फंडामेंटल्स के बारे में, तो आप देखेंगे कि करंटली स्टॉक है 36 के पीई पे अवेलेबल है, जो कि स्लाइटली हाई है, क्योंकि आप देखेंगे जो भी लार्ज कैप कैटेगरी के अच्छे अच्छे IT stock है जैसे कि टीसीएस है, इन्फोसिस है, वो 30 से नीचे के पीई पे अवेलेबल है। तो पीई के साइज पे अगर देखा जाए तो स्टॉक थोड़े से महंगे वैल्यूएशन पे अवेलेबल है। करंटली भी एक लाख छब्बीस हज़ार करोड़ की मार्केट कैप की कंपनी है जो कि लार्ज कैप स्पेस से बिलोंग करती है। एंड आरओसी आप देखेंगे 35.7% का है, जो कि काफ़ी शानदार है। रिटर्न ऑन इक्विटी 28.5% का है, अगेन ये भी काफ़ी शानदार है। डेट टू इक्विटी रेशियो 0.09 का है, यानी कि नेग्लिजिबल डेट है कंपनी के ऊपर। जनरली IT companies के ऊपर आपको कम डेट ही देखने को मिलता है। डिविडेंड यील्ड आप देखेंगे 1.05% की है, जो कि काफ़ी शानदार है। सेल्स ग्रोथ 18% की है, काफ़ी शानदार है। प्रॉफिट ग्रोथ भी अराउंड 15% की है, अगेन ये भी काफ़ी शानदार नजर आती है। Company free cash flow generate कर पाने में भी कैपेबल है। पिछले तीन साल का फ्री कैश फ्लो 4330 करोड़ के आसपास नजर आता है। प्राइस टू सेल्स रेशियो 4.91 है, जो कि बहुत ज़्यादा नज़र नहीं आता है। अब अगर कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ देखी जाए, पिछले पाँच सालों से कंपनी 19% के अकॉर्डिंग, सीएजीआर के अकॉर्डिंग अपनी सेल्स को ग्रोथ कर रही है। एंड जो करंट क्वार्टर रिजल्ट है उसमें इन 19% को भी बीट करके 25% की सेल्स ग्रोथ देखने को मिली है। अगर प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो अराउंड 19% से कंपनी पिछले 10 सालों से या पिछले 5 सालों से आप देखें तो कंसिस्टेंसी इनके प्रॉफिट ग्रोथ में भी नजर आती है। तो कंपनी काफ़ी शानदार है। पी रेशियो के अकॉर्डिंग थोड़े से महंगे वैल्यूएशन पे अवेलेबल है। उसका एक ही इलाज है दोस्तों, जो भी अच्छी companies high ROC, high ROE and अच्छे प्रॉफिट ग्रोथ, सेल्स ग्रोथ वाली कंपनीज है, आपको हमेशा हाई पी पे मिलेगी। लेकिन कभी भी कोई भी डिप आता है तो उन स्टॉक्स को धीरे धीरे करके एक क्वांटिटी, दो क्वांटिटी, पांच क्वांटिटीज ऐसे करके आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। टेक्निकली अगर देखा जाए तो जनवरी 2022 में इस स्टॉक ने जो हाई लगाया था वो था सात हज़ार पाँच सौ अड़सठ रुपये के आसपास का, यानी कि वहां से स्टॉक करंटली 43% के करेक्शन पे करंटली अवेलेबल है, जो कि किसी भी अगर फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक में अगर आपको 40% तक का करेक्शन देखने को मिलता है एंड आप उसके बिजनेस में अगर बिलीव करते हैं तो उससे अच्छा बाइंग लेवल कोई नहीं हो सकता। लेकिन अगेन अगर इसके Best Buying लेवल की अगर मैं बात करूं तो जो इसका पिछला लो था जो जुलाई जून जुलाई 2022 में देखने को मिला था वो था 3844। अगर वो लेवल देखने को मिलता है तो वो काफ़ी Best Buying लेवल होगा एंड अगर वो लेवल नहीं भी आते हैं तो जो करंट लेवल है उस लेवल पे भी स्मॉल स्मॉल क्वांटिटीज़ में ऐड किया जा सकता है इस स्टॉक को। रिजल्ट काफ़ी अच्छे हैं एंड फ्यूचर में भी जो फ्यूचर ऑर्डर बुक है उसको देखते हुए जो मैनेजमेंट अपनी गाइडेंस दे रहा है 25% रेवेन्यू ग्रोथ के कंटिन्यू रहने की, जो कि एक काफ़ी बड़ी बात है एक बड़ी आईटी कंपनी के लिए। तो क्या आप इस स्टॉक को होल्ड करते हैं? आपको ये एनालिसिस कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं एंड इसी टाइप के और वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।